हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto G fifty four Android mobile phone में आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी कभार हमारा मोबाइल फ़ोन जो है ना अपने आप ही ऑटो टच करने लगता है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो है ना सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सिस्टम है ना वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉयड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सिस्टम है वो आपका अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है। देखिए इसके लिए आपको पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर की साइड ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम अपडेट, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे आपको टैप करना है। तो आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा, इस सेटिंग को टैप करना है। तो सिस्टम अपडेट के इस वाले पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सिस्टम जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन में जो ऑटो टच की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं ना, इन सभी ऐप्स को भी आपको अपडेट कर लेना है अपने प्ले स्टोर में जाके, ठीक है। जितने भी आपके फ़ोन में अपडेट ऐप्स हैं इन सभी को भी अपडेट कर लेना है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को आपको रीसेट कर देना है, यानी कि इनका डेटा क्लियर करना है। कैसे करेंगे डेटा क्लियर? देखिए किसी भी ऐप को आप उंगली से दबा के रखिए, एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको है ना ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे टैप करना है। तो आपका ना ये वाला पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको ये स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। तो आपका अगले पेज में दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, तो नीचे की साइड आपका ये कैच के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका तो आपका ना डिलीट ऐप डेटा का पेज आएगा इस तरीके का, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना ये देखिए स्टोरेज क्लियर होता जाएगा। अगर डिलीट ऐप डेटा का पेज आता है उसमें आपको डिलीट का बटन या ओके का बटन दिखेगा, उसे आपको टैप कर देना है, तो भी आपका जो स्टोरेज है डिलीट ऐप डेटा का वो आपका क्लियर हो जाएगा, यानी कि डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको क्लियर होने में थोड़ा टाइम लग रहा है, मैं इसे बाद में कर लूंगा। तो आपको इसी तरीके से अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, ठीक है। इससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन दबा के रखिए, तो आपके ये रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा। रीस्टार्ट पे टैप करके फोन को रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। इससे भी आपके ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस करना ही है कि आपको अपने फोन को रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए फोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको delete all data factory reset पे टैप करना है, आपका फोन रीसेट हो जाएगा।
और आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो काम करने हैं। पहला काम ये करना है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर दीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस आपको बताए सारे आप यूज़ करिए तो आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी अगर आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा जो आपके एरिया के आसपास होगा वहाँ पर आपको चले जाना, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही होगी, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी प्रोसेस आपको बताए ना, जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।